Hello everyone, welcome back to my channel. तो कैसे हैं आप लोग, अच्छे तो है ना? तो आज का सेशन बहुत इंपॉर्टेंट है रोज की तरह, और ये Trigonometri का लेक्चर नंबर थर्ड है। कितना? लेक्चर नंबर थर्ड है। और आज हम जानेंगे कुछ इंपॉर्टेंट फॉर्मूले और आपका trigonometric ratio of allied angles, किस एंगल पे आपका ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो पॉजिटिव नेगेटिव क्या होता है वो जानेंगे, ठीक है ना। तो बड़ा इंपॉर्टेंट है ये क्वाड्रेंट, पता एक बार चल गया ना तो आप Trigonometri के किसी भी एंगल का जब भी निकालना पड़े, 360 प्लस 360 का निकालना पड़े या थ्री सिक्स फोर एट्टी बोल दे कि टेन फोर एट्टी कितना होगा, वो इजी वे में आसानी तरीके से निकाल दोगे। और आपको ये चीज़ जानना बहुत जरूरी है, ठीक है ना। तो स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहले बात करते हैं trigonometric ratio of allied angle, trigonometric ratio of allied angle, ratio of allied angle, allied angle. अब कुछ बच्चे कंफ्यूज हो रहे हैं, लेकिन कंफ्यूज मत हो, कंफ्यूज नहीं हो, अभी अभी तुरंत पता चलेगा। देखो चार क्वाड्रेंट मैंने लिया, ठीक है, चार क्वाड्रेंट ले लिया। इसको फर्स्ट क्वाड्रेंट बोलते हैं, इसको सेकंड क्वाड्रेंट, इसको थर्ड क्वाड्रेंट और इसको फोर्थ क्वाड्रेंट। कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। अगर आपसे पूछे फर्स्ट क्वाड्रेंट में साइन थीटा कॉसेक थीटा सब क्या होता है, तो ऑल पॉजिटिव होता है, ऑल पॉजिटिव होता है। किसमें? फर्स्ट क्वाड्रेंट की बात किया जाए तो। अगर वहीं पे बात करें सेकेंड क्वाड्रेंट में, तो सेकेंड क्वाड्रेंट में सिर्फ साइन थीटा और उसका अपोजिट कॉसेक थीटा ही पॉजिटिव होते हैं, बाकी सारे निगेटिव होते हैं। ये क्वाड्रेंट का रूल है ना भैया, ये इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि बता नहीं सकते। ये खेल समझ गए तो आपके Trigonometri का ऐसा कोई क्वेश्चन ना होगा जो आपसे ना बनेगा, बशर्ते आपको प्रैक्टिस होनी चाहिए, ठीक है ना। तो देखो अगर थर्ड क्वाड्रेंट की बात करें, थर्ड क्वाड्रेंट की, तो आपका टेन थीटा और आपका कॉट थीटा क्या होगा, पॉजिटिव होगा, बाकी सब निगेटिव होगा। अगर फोर्थ क्वाड्रेंट की भी बात की जाए तो कॉस थीटा और सेक थीटा ही सिर्फ क्या होगा, पॉजिटिव होगा। तो ये चीज़ बहुत जी बहुत इंपॉर्टेंट है, इतना इंपॉर्टेंट है कि आप सोचोगे ना तकलीफ हो जाएगी, इसलिए इसको तो कोई ज़िंदगी में कभी मत भूलना। Allied angle trigonometric ratio in different quadrant है, ये क्या है, in different quadrant, trigonometric ratio in different quadrant, डिफरेंट क्वाड्रेंट की बात कर रहे हैं, एलाइड एंगल दूसरा होता है, quadrant, trigonometric ratio in different quadrant, ठीक है ना, ठीक है। और कि क्वाड्रेंट जिसमें हम क्या पढ़ेंगे, एंगल के बारे में, क्या एंगल के बारे में, क्या पर एंगल पॉजिटिव निगेटिव क्या होता है, ठीक है ना। तो trigonometric ratio of different quadrant, तो एंगल कौन कौन से कहाँ पे होंगे, वो फर्स्ट क्वाड्रेंट में मैंने रिपीट कर रहा हूँ फिर से, sine theta, cosec theta, tan theta, sec theta, cot theta, सब आपका क्या होगा, पॉजिटिव होगा। मगर सेकेंड क्वाड्रेंट जब आएगा तो आपको ध्यान रखना है कि आपका सिर्फ साइन थीटा और कॉसेक थीटा। एक और चीज़ याद रखो, इसमें होता है थीटा और 90 माइनस थीटा, इसमें होता है 90 प्लस थीटा और 180 माइनस थीटा, ठीक है। इसमें, इसमें सिर्फ थीटा होता है, ठीक है ना। इसमें 90 माइनस थीटा और क्या होता है 90 प्लस थीटा, ये नहीं होता भाई, ये नहीं होता। क्वाड्रेंट का थोड़ा सा मामला, थोड़ा सा दिमाग लगाओ और उड़ा दो। देखो देखो देखो, सिंपल, पहले ये समझ लो, उसको, उसको अलग से समझाएंगे, ठीक है ना, उसको अलग से समझाएंगे कि कौन सा क्वाड्रेंट में क्या क्या होता है। तो इतना ध्यान रखो कि आपका कौन सा क्वाड्रेंट में पॉजिटिव और निगेटिव होता है, ठीक है ना, वो भी बताऊंगा, टेंशन ना लो। अब देखो, अब एक चीज़ बताओ मुझे, एक चीज़ बताओ मुझे, अगर आपसे पूछे, अगर आपसे पूछे, अगर आपसे पूछे कि कहीं पे देखो ये ग्राफ ना कोई नहीं बताएगा, याद रखना, ये जो बताने जा रहा हूँ वो कोई नहीं बताएगा, याद रखना, इसलिए ध्यान से इसको लिखते रहो, ठीक है। टेन थीटा एलाइड एंगल के लिए, ये सब किसके लिए, एलाइड एंगल के लिए, एलाइड एंगल के लिए। ये आपको लग रहा होगा कि गुरुजी क्या करवा रहे हो, मगर जब एक बार समझ जाओगे ना, कॉट थीटा और क्या है सेक थीटा और आपका कॉसेक थीटा, ठीक है, इतना सारा थीटा, ठीक है। अब देखो पहला, पहला थीटा अगर लेंगे, क्या थीटा लेंगे, माइनस थीटा करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, जल्दी से बता दो, माइनस साइन थीटा, ये हो जाएगा कॉस थीटा, वो क्या हो जाएगा कॉस माइनस थीटा क्या होता है, कॉस थीटा होता है। बाकी ये क्या होता है माइनस टेन थीटा हो जाएगा, ये आपका क्या हो जाएगा माइनस कॉट थीटा हो जाएगा, sec minus theta sec theta ये हो जाएगा, और ये क्या हो जाएगा माइनस कॉसेक थीटा, ठीक है, माइनस कॉसेक थीटा। अगर आपका थीटा 90 प्लस थीटा रहा तो, अगर थीटा 90 प्लस थीटा रहा तो, 90 प्लस थीटा रहा, 90 माइनस पहले कर लो, 90 माइनस थीटा रहा तो क्या हो जाएगा sine 90 minus theta cos theta, cos 90 minus theta sine theta, tan 90 minus theta क्या हो जाएगा कॉट थीटा, कॉट थीटा, ये आपका क्या हो जाएगा टेन थीटा, ये सेक 90 माइनस थीटा क्या हो जाएगा sec 90 minus theta cosec theta, और cosec 90 minus theta sec theta, क्या होगा, सेक थीटा, सेक थीटा। ये इतना इंपॉर्टेंट है ना, याद रखना, ये एलाइड एंगल का है और सारे एंगल पे क्या क्या कैसे कन्वर्ट किया जाता है सब ध्यान से देख लो। अगर यहीं पर बच्चे को बहुत प्रॉब्लम होती है, ये इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, याद रखना। अब यहीं पे अगर 90 प्लस थीटा दे दिया जाए तो 90 प्लस थीटा दे दिया जाए तो ये क्या हो जाएगा आपका, साइन 90 प्लस थीटा क्या हो जाएगा आपका, कॉस थीटा हो जाएगा। तो यहीं से एक चीज़ निकलता है, देखो देखो पहला में 90 और देखो थीटा पहला अगर 90 और थीटा आपका क्या होगा 90 माइनस थीटा इसमें लाइट करेगा, इसमें 90 प्लस थीटा और 180 माइनस थीटा, ठीक है ना, इसमें 180 प्लस थीटा और 270 माइनस थीटा होता है, इसमें 270 प्लस थीटा और 360 माइनस थीटा होता है। देखो सबका एंगल क्या क्या होगा देख लो, थीटा इसमें थीटा 90 माइनस थीटा होगा, इसमें 90 प्लस थीटा होगा, 180 माइनस थीटा होगा, इसमें 180 प्लस थीटा होगा, इसमें 270 माइनस थीटा होगा, इसमें 270 प्लस थीटा होगा, 360 माइनस थीटा होगा। याद रखना किस क्वाड्रेंट में कितना एंगल आएगा वो भी बहुत जरूरी है। क्वेश्चन जब सॉल्व करोगे ना पेपर में सीधा आता है ऐसे ऐसे क्वेश्चन, याद रखना इसको। अब देखो 90 प्लस थीटा कॉस थीटा और 90 इसका क्या हो जाएगा, साइन थीटा हो जाएगा। कॉस 90 प्लस थीटा क्या हो जाएगा, minus sine theta minus cot theta, ये माइनस टेन थीटा होगा और क्या हो जाएगा माइनस कॉसेक थीटा और सेक थीटा, ठीक है, याद रखना। 90 प्लस थीटा में भैया सिर्फ आपका साइन थीटा और कॉसेक थीटा पॉजिटिव होगा। देखो यहाँ पर ये दोनों ही पॉजिटिव है, बाकी सब निगेटिव है, बाकी सब निगेटिव है, ठीक है। अब देखो 180 माइनस थीटा, 180 माइनस थीटा को देखो, 180 माइनस थीटा यहाँ लिखवाया ना, साइन थीटा और क्या आपका ये क्या आपका, ये आपका कॉसेक थीटा, कॉसेक थीटा ये वाला, बाकी सब निगेटिव होगा, बाकी सब निगेटिव होगा। Cos theta minus tan theta minus cot theta minus sec theta, सारा निगेटिव होगा, ठीक है, सारा निगेटिव होगा, सिर्फ साइन थीटा और कॉसेक थीटा छोड़ के इस क्वाड्रेंट को देखते हुए चलो। अगर मान लिया जाए आपको दे दिया जाए 180 प्लस थीटा, सिर्फ टेन थीटा और कॉट थीटा पॉजिटिव होगा, बाकी सब निगेटिव होगा, बाकी सब निगेटिव होगा। ये क्या हो जाएगा, माइनस साइन थीटा हो जाएगा, ये क्या माइनस कॉस थीटा हो जाएगा, ये क्या होगा टेन थीटा होगा, क्योंकि थर्ड क्वाड्रेंट में आपका टेन थीटा और कॉट थीटा ही पॉजिटिव होते हैं, बाकी सब निगेटिव होते हैं, तो इसलिए आपको सिर्फ टेन और कॉट ही पॉजिटिव होगा, बाकी सब निगेटिव होगा, तो बाकी सब निगेटिव होगा, ये भी निगेटिव, ये भी निगेटिव, ठीक है, समझ गए। अब मान लीजिए दे दिया जाए 180 प्लस थीटा हो गया, अब 270 माइनस थीटा, 270 माइनस थीटा दे दिया जाए तो सब निगेटिव होगा, सिर्फ कॉट और टेन छोड़ के। साइन थीटा, हाँ एक चीज़ और ध्यान रखो, एक चीज़ ध्यान रखो, एक और चीज़ ध्यान, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ ध्यान रखो। अब देखो नोट में लिख लो, नोट में लिख लो, यहाँ पर, यहाँ पर नोट में लिख लो, नोट में लिख लो, आपका थीटा चेंज करेगा 90 माइनस थीटा और 90 प्लस थीटा पर, और आपका चेंज करेगा 270 माइनस थीटा और 270 प्लस थीटा। कहने का अर्थात क्या है, अगर आपका कॉस 90 माइनस थीटा क्या होता है, साइन थीटा होता है गुरुजी। उसी तरह कॉस 270 माइनस थीटा क्या होगा, माइनस साइन थीटा होगा। सिर्फ इसी दोनों में कन्वर्जन होता है, यही चारों में कन्वर्जन होता है, बाकी किसी में भी, बाकी किसी में भी कन्वर्जन नहीं होता है, बाकी किसी में भी कन्वर्जन नहीं होता है। तो साइन थीटा इसमें क्या हो जाएगा, माइनस कॉस थीटा, ठीक है। माइनस कॉस थीटा क्यों होगा, देख लो यहाँ पर साइन थीटा का two seventy minus theta minus cos theta, इसका माइनस साइन थीटा, इसका माइनस साइन थीटा हो जाएगा। उसके बाद क्या होगा, उसके बाद कॉट थीटा टेन थीटा, इसका कॉट थीटा हो जाएगा, इसका टेन थीटा। कन्वर्जन सिर्फ दो ही में होगा, याद रखना, ये चीज़ बारीकी से समझोगे ऐसा आराम से समझ में आ जाएगा, ठीक है ना। अब उसके बाद और क्या जाएगा, टू सेवेंटी माइनस थीटा के माइनस कॉसेक थीटा इसको कर दोगे और इसको माइनस सेक थीटा कर दोगे, ठीक है, सेक थीटा कर दोगे। अगर यहीं पे 270 प्लस थीटा की बात करें तो बस वही लिख दो, बाकी वही लिख दो, सिर्फ आपको चेंज क्या होगा, चेंज क्या होगा जल्दी से बता दो। सिर्फ कॉस का तो क्या हो जाएगा साइन थीटा, कॉस सिर्फ पॉजिटिव रहेगा, सिर्फ कॉस पॉजिटिव रहेगा, बाकी सब निगेटिव होंगे, बाकी सब निगेटिव होंगे, बाकी सब निगेटिव होंगे, ठीक है ना, बाकी सब निगेटिव होंगे। देखो cot theta minus tan theta, इसमें क्या हो जाएगा माइनस कॉसेक थीटा, इसका क्या हो जाएगा सेक थीटा पॉजिटिव होगा, सेक थीटा पॉजिटिव होगा तो कॉसेक थीटा होगा, सिर्फ कॉसेक थीटा होगा, और ये क्या हो जाएगा, ये आपका सेक थीटा हो जाएगा, ठीक है। अब 360 माइनस थीटा, अगर 360 माइनस थीटा करे कुछ भी चेंज नहीं आएगा, सिर्फ आपका पॉजिटिव क्या होगा कॉस थीटा, बाकी सब वही होगा, sine theta cos theta minus tan theta minus cot theta minus sec theta positive कर दो, बाकी ये क्या हो जाएगा कॉसेक थीटा, ठीक है। अगर यहीं पे 370 प्लस थीटा, 360 प्लस थीटा कर दे तो बाकी सेम लिख दो, sine theta cos theta tan theta Cot theta, sec theta और आपका कॉसेक थीटा, ठीक है। तो ये चीज़ आपको लग रहा हो कि क्या रमान बान लिखा है, लेकिन इसको देख के आपको समझ में आ जाना चाहिए। यही चीज़ वो रिपीट मोड में मैं लिखा हूँ। देखो अब समझो, अब ध्यान से समझो, इधर ध्यान से, लिखना बंद कराओ, अब समझाना स्टार्ट कराओ ध्यान से। जिस बच्चे को नहीं इधर आओ, देखो यहाँ पर सबसे पहले मैंने बोला क्या फर्स्ट क्वाड्रेंट में आपका सब पॉजिटिव होगा। देखो फर्स्ट क्वाड्रेंट में आपका थीटा और 90 माइनस थीटा लाइज करता है फर्स्ट क्वाड्रेंट में, सब पॉजिटिव पॉजिटिव, ठीक है। अब बोला कि थीटा माइनस नाइन्टी माइनस थीटा, और एक और चीज़ क्या होता है, 90 माइनस थीटा, 90 प्लस थीटा, 270 माइनस थीटा और 270 प्लस थीटा, इसी में कन्वर्जन होता है। Sine theta 90 minus theta cos theta हो जाएगा, कॉस 270 प्लस थीटा क्या हो जाएगा, साइन थीटा होगा। ठीक, क्यों होगा, क्योंकि कॉस आपका जो होता है वो फोर्थ क्वाड्रेंट में लाइज करता है, तो ये चीज़ ध्यान रखना। सिर्फ इसी दोनों में चेंज इंटरचेंज होगा आपका। साइन, ये देखो ये हो गया आपका all positive, sine theta cos theta किस में, टेन नाइन्टी प्लस थीटा और वन एट्टी माइनस थीटा में होगा, टेन थीटा और कॉट थीटा आपका वन एट्टी प्लस थीटा में होगा और two seventy seventy minus theta में पॉजिटिव होगा, बाकी सब निगेटिव होंगे। कॉस थीटा सेक थीटा में क्या होगा कि आपका 270 प्लस थीटा और 360 माइनस थीटा ही में सिर्फ पॉजिटिव कॉस थीटा और सेक थीटा होगा, बाकी सब निगेटिव होंगे। और एक और चीज़ मैंने क्या बताया आपको कि आपका 90 माइनस थीटा, 90 प्लस थीटा, 270 माइनस थीटा, 270 प्लस थीटा में आपका होगा क्या, आपका पॉज, इसी में आपका इंटरचेंज होगा, साइन थीटा कॉस थीटा में चेंज होगा, cos theta cos theta sine theta में चेंज होगा, टेन थीटा कॉट थीटा में चेंज होगा आपका, उसके बाद सेक थीटा किस में चेंज होगा, सेक थीटा आपका हो जाएगा कॉसेक थीटा में हो जाएगा, कॉसेक थीटा किस में हो जाएगा, सेक थीटा में हो जाएगा। ये चीज़ ध्यान रखना। अब देखो ये तो कन्वर्जन हो गया, बहुत इंपॉर्टेंट है, नोट डाउन ईच अच्छे तरीके से कर लो, सब अच्छे तरीके से बताओ, जल्दी जल्दी नोट कर लो। और कोई बच्चे को नहीं समझ में आया कमेंट सेक्शन में बता देना, ठीक है ना, कमेंट सेक्शन में बता देना, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कन्वर्जन, बच्चे को समझ में नहीं आता ये कन्वर्जन जल्दी, ठीक है। ये कन्वर्जन आपको जो सिखाया हूँ इतने आसानी से नहीं मिलता। अब देखो कुछ आज फॉर्मूले भी करेंगे, ठीक है, कुछ आज और हम फॉर्मूले भी करेंगे। इधर का इरेज करता हूँ, ठीक है, इस साइड का इरेज करता हूँ, नोट डाउन कर लो, स्क्रीनशॉट लेना है ले लो, जो लेना है ले लो, ठीक है। चलो देखो अब sum and differences of two angle, sum and differences of two angle, sum and differences of two angles. मैं इसलिए धीरे पढ़ाता हूँ ताकि कोई भी बच्चा वीक हो, स्ट्रांग हो, कमज़ोर हो, सबको अच्छे तरीके से समझ में आ जाए। और हमेशा बोलता हूँ ना, बस पढ़ते रहो, दुनिया का मत सुनो, पढ़ते रहो, पढ़ाई करो, मेहनत करो, सफलता आपके कदम चूमेगी, कदम चूमेगी, ठीक है। तो देखो अब, अब देखो अगर आपका फॉर्मूला हो जाए, अगर साइन ए प्लस बी होगा तो इसको क्या लिखोगे, sine A into cos B, और बीच में क्या लिखोगे, प्लस लिखोगे ना, sine A into cos B, और क्या लिखोगे, cos A into sine B. अगर यहीं पे आपका फॉर्मूला हो जाए साइन ए माइनस बी, तो क्या लिख दोगे आप, sine A into cos B minus cos A into sine B, ठीक है। समझ में आ गया होगा, समझ में आ गया होगा। अगर यहीं पे, यहीं पे फॉर्मूला लिखा जाए क्या, कॉस ए प्लस बी, तो क्या होता है, cos A into cos B minus sine A into sine B. अगर यहीं पे रहे कॉस ए माइनस बी, तो क्या हो जाएगा आपका, आपका हो जाएगा cos A into cos B plus sine A into sine B. ये कन्वर्जन फार्मूला इतना इंपॉर्टेंट है ना, आप सोच नहीं सकते। अब तीसरा देखो, तीसरा अगर पूछा जाए, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इससे एनडीए में हमेशा क्वेश्चन पूछा जाता है। ये पता ना एनडीए का फेवरेट क्या है पता नहीं हमको, ठीक है ना। ये हमेशा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में हमेशा इसे देखने को मिलेगा जब प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करवाऊंगा तो, ठीक है ना। तो देखो फिर एनडीए का दोस्त है ये, tan A plus tan B one minus tan A into tan B. अगर आपको फोर्थ नंबर पूछे, दोनों इंपॉर्टेंट है, टेन ए माइनस बी और ए प्लस बी दोनों। अब इसका क्या हो जाएगा देखो, tan A minus tan B और one plus tan A into tan B. ये फॉर्मूला याद करने के अलावा आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है, वो याद करने के अलावा कोई ऑप्शन नहीं है, इसको याद करके ही लाना, ठीक है, इतना याद करके लाना। अब कॉट का बच गया साइन ए प्लस बी और ये साइन ए माइनस बी का कुछ और इंपॉर्टेंट ट्रांसफॉर्मेशन फॉर्मूले वो बताऊंगा, सब बताऊंगा, कुछ नहीं छोड़ूंगा, चाहे जितने भी लेक्चर लेना पड़े लूँगा, सारे कॉन्सेप्ट और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन खत्म करूंगा, सारे चीज़। मैंने कॉम्प्लेक्स नंबर को ऐसे ही करके बारह लेक्चर लेके कंप्लीट किए, सर्कल का करीब से छः से सात लेक्चर लिए, कॉम उसके बाद फिर मैंने लिया था किसका, मैट्रिक्स का, उसका मैंने छः से सात लेक्चर लिए, उसका ट्रिग्नोमेट्रिक पढ़ा रहा बस थर्ड लेक्चर है। पूरे कॉन्सेप्ट प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ऐसे ऐसे कॉन्सेप्ट करवा दूंगा ना, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को देख के ना फू उड़ा दोगे, ठीक है ना। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चैनल पे नया हो लाइक सब्सक्राइब शेयर बिल्कुल ठोक देना। तो फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।